बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम dear students, welcome all of you on the behalf of Apex Group of Colleges. I am Professor Muhammad Bilal, Head of Commerce Department. Dear students, हमारे जो icom part 2 के स्टूडेंट्स हैं उनका सब्जेक्ट है Principles of Banking, या आप इसको उर्दू के अंदर उसूल बैंकारी कहेंगे। तो इंशाल्लाह हम लोग जो है वो इस वीडियो सीरीज़ के अंदर Principles of Banking या उसूल बैंकारी जो है उसको डिस्कस करेंगे। तो डियर स्टूडेंट्स, इसके लिए जो रिकमेंडेड बुक है वो आपकी Principles of Banking या उसूल बैंकारी icom part 2, और उसका जो राइटर है वो आपका काजी शहजाद एहतशाम है। ये अजीम पब्लिशर्स जो है उनकी पब्लिश्ड बुक है। ये आपको उर्दू और इंग्लिश मीडियम दोनों के अंदर अवेलेबल होगी, तो आप ये मार्केट से बासानी इसको बाय कर सकते हैं। डियर स्टूडेंट्स, आपका जो पेपर पैटर्न है Principles of Banking का, उसमें टोटल जो मार्क्स हैं वो आपके 75 हैं और इसमें इसको दो पोर्शन के अंदर डिवाइड किया गया है। एक आपका ऑब्जेक्टिव पोर्शन है और एक आपका सब्जेक्टिव पोर्शन है। डियर स्टूडेंट्स, जो आपका ऑब्जेक्टिव पोर्शन है उसमें 15 एमसीक्यूज जो है वो आपको गिवन होंगे और 1 मार्क फॉर ईच एमसीक्यूज जो है वो आपका होगा। अगर आपका एक एमसीक्यूज करेक्ट है तो उसके अगेंस्ट आपको 1 मार्क जो है वो गिवन होगा और इस तरह से इसका जो टोटल वेटेज बनती है वो आपकी 15 मार्क्स की है। सब्जेक्टिव पोर्शन को दो पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। पहले पार्ट के अंदर 3 क्वेश्चंस होंगे विद 9 ऑप्शंस ईच। हर क्वेश्चन जो है उसके अंदर 9 फर्दर ऑप्शंस होंगी और आपने हर क्वेश्चन में से 6 ऑप्शंस को अटेम्प्ट करना है। तो इस तरह से आप लोग जो है वो 3 क्वेश्चंस में से 6 ऑप्शंस हर क्वेश्चन में से अटेम्प्ट करेंगे, तो इस तरह से ये आपकी 18 ऑप्शंस बनेगी और हर ऑप्शन जो है जब आप उस को अटेम्प्ट करेंगे तो उसके जो गिवन मार्क्स हैं वो 2 हैं और इस तरह से ये आपके 36 मार्क्स का ये पोर्शन बनता है। सेकंड जो आपका पार्ट है उसके अंदर 5 लॉन्ग क्वेश्चंस गिवन होंगे और उसमें आपने उसमें से अटेम्प्ट जो करने हैं वो 3 क्वेश्चंस आपने अटेम्प्ट करने हैं और जो आपने 3 क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने हैं उसमें एक क्वेश्चन जो है वो 8 मार्क्स के अकॉर्डिंग होगा और इस तरह से आपके जो टोटल वेटेज बनेगी वो उसकी 24 मार्क्स की होगी। और इस तरह से टोटल जो आपका सेकंड पार्ट है सब्जेक्टिव पोर्शन है वो आपका 60 मार्क्स का होगा और ऑब्जेक्टिव पोर्शन जो है वो आपका 15 मार्क्स का होगा और इस तरह से ये आपका टोटल जो है वो 75 मार्क्स का पेपर बनेगा और इसका जो गिवन टाइम होगा वो आपका 2 आवर्स एंड 30 मिनट्स होगा। Dear students, Principles of Banking के अंदर जो हमारा पहला टॉपिक है इंशाल्लाह उसमें हम लोग चैप्टर नंबर 1 जो कि हमारा beginning and Evolution of bank, bank का आगाज़ व इर्तका, इसके हवाले से जो है वो इंशाल्लाह हम डिस्कस करेंगे। तो डियर स्टूडेंट्स, सबसे पहला जो हमारा टॉपिक है वो हम देखेंगे कि बैंक जो है इसका आगाज़ कहाँ से हुआ और फिर ये किन मराहिल से गुजरता हुआ आज मौजूदा शक्ल में हमारे सामने मौजूद है।
तो इंसानी ज़रूरियात जो हैं, ख्वाहिशात की तस्कीन के लिए ज़र या जो दौलत होती है उसकी ज़रूरत और अहमियत से किसी दौर के अंदर भी इनकार नहीं किया गया। जब से पैसा जो है उसका वजूद हुआ है, पैसा जो है उसको ईजाद किया गया है और पैसा इस्तेमाल हो रहा है, तब से जो है वो इंसानी ज़रूरियात और ख्वाहिशात जो हैं उनको पूरा करने के लिए ज़र या पैसा जो है वो एक अहम ज़रिया तसव्वुर किया जा रहा है। हर दौर के अंदर जो इंसान है वो अपनी ज़रूरियात के हाथों जो है वो मजबूर होता है और जिसके बायस जो है उसको पैसे का हसूल, पैसे को इकट्ठा करना, पैसा जो है उसकी तरसील, ठीक है, और पैसा जो है उसकी अदायगी या वसूली इंसानी ज़िंदगी का एक लाजमी हिस्सा रहा है। मुख्तलिफ़ अदवार के अंदर जो है वो इंसान मुख्तलिफ़ अशिया को बतौर ज़र इस्तेमाल करता रहा। जैसे जैसे जो है वो इंसानी मुआशरा और तमद्दुन जो है उसका इर्तिक़ा होता रहा, उसके Evolution होता रहा, वो स्टेप वाइज जो है वो आगे की तरफ गुजरता रहा, तो ज़र का जो तसव्वुर है इसका हसूल जो है और इसका इस्तेमाल भी इर्तिक़ाई मराहिल से गुजरता रहा। इसी तरह से फिर कुछ लोग जो है वो बराह रास्त ज़र के कारोबार से जो है वो वाबस्ता हो गए। मिसाल के तौर पे जिसके अंदर सौदागर थे, सुनार, महाजन, साहूकार वगैरह लोग थे, और जिनकी वजह से जो है वो कर्ज़, सूद, तहरीरी दस्तावेज़ात, चेक वगैरह और मालियाती जो रुका जाते हैं उसके तसव्वुर ने जन्म लिया। तो इस तरह से जो है वो आहिस्ता आहिस्ता फिर कारोबार जो है ज़र का, पैसे का वो बाकायदा जो है एक शक्ल इख्तियार किया जिसका नाम जो है वो फिर बैंक रखा गया। डियर स्टूडेंट्स, लफ्ज़ जो बैंक है इसके बारे में मुख्तलिफ़ माहिरीन की राय जो है वो मुख्तलिफ़ है। कुछ माहिरीन का ख्याल है कि लफ्ज़ बैंक जो है ये अतालवी ज़ुबान के लफ्ज़ बैंको या बैंकस जो है उससे अखज़ किया गया है, और कुछ के ख्याल के मुताबिक जो है इसको फ्रांसीसी ज़बान के लफ्ज़ बैंक से जो है वो अखज़ किया गया है। इसी तरह से एक राय जो पाई जाती है वो ये है कि लफ्ज़ बैंक जो है ये जर्मन ज़बान के लफ्ज़ बैक से लिया गया है, जिसके मानी जो है वो मुश्तरका सरमाए के हैं। तो डियर स्टूडेंट्स, ये आपके सामने जो है वो यहाँ पे एक डायग्राम के अंदर तीन मुख्तलिफ ज़बानें हैं और उनके अल्फाज दिए गए हैं, जिसमें जर्मन ज़बान जो है उसका लफ्ज़ बैक है जिसका मानी मुश्तरका सरमाया है। फ्रांसीसी ज़बान और अतालवी ज़बान जो है उसमें से दो लफ्ज़ हैं, एक बैंक और फिर बैंकस या बैंको, और इन दोनों के मानी जो है मुश्तरका तौर पर वो बेंच के लिए गए हैं। और इस तरह से इन तीनों अल्फाज से जो है वो लफ्ज़ बैंक जो है उसको अखज़ किया गया है। अब अगर हम लोग तारीख़ी तौर पर जो है वो बैंक का पस मंज़र देखें कि बैंक जो है या बैंकिंग का जो कारोबार है इसका आगाज़ जो है वो इंसानी तारीख़ के अंदर कब से मिलता है, तो उसकी जो तारीख़ है वो कुछ इस तरह से है कि इंसान जो है उसका आप कह सकते हैं कि तीन हज़ार साल कबल, ठीक है जी, तो तीन हज़ार साल कबल जो है वो बैंक की आपको History जो है वो मिलेगी। तो सबसे पहले जो है वो हमें अगर हम लोग बैंक के कारो तारीख़ी पस, पस मंज़र की बात करें तो उसके अंदर जो है वो बैंक जो है वो इराक़ के अंदर जो है उसकी हमें सबसे पहले जो है वो हमें तारीख़ मिलती है।
तो उसमें तीन हज़ार साल कबल जो है वो समीरियों ने कर्ज़े देने के निज़ाम को जो है वो फ़रोग़ दिया था। बारहवीं और चौदहवीं सदी ईस्वी के अंदर जो है वो पहली बार वीनस और जनीवा के अंदर जो है वो बैंक कायम हुए थे। चौदहवीं ईसवीं सदी के अंदर जो है वो फ्लोरेंस में जदीद बैंक की बुनियाद रखी गई थी। बैंक का जो कारोबार है बुनियादी तौर पर तो बज़ाहिर इराक़ से शुरू हुआ और इराक़ से फिर होता हुआ यूनान और रोम में मुंतकिल हुआ, लेकिन जब रोम जो है उसको ज़वाल हुआ तो ज़वाल के बाद ये कारोबार रोम से मुकम्मल तौर पर ख़त्म हो गया और उसके बाद दोबारा ये कारोबार जो है वो इटली और यूरोप के दूसरे ममालिक में शुरू हुआ और फिर वहाँ से अमेरिका, एशिया और दुनिया के तमाम ममालिक के अंदर जो है वो फैल गया। अब हम इसका तारीख़ पस मंज़र जो है उसको वन बाय वन जो है वो हम देखेंगे। तो उसके अंदर जो सबसे पहले हमारे पास तारीख़ी पस मंज़र है उसके अंदर हमें इराक़ के अंदर जो है वो इसकी तारीख़ मिलती है। तो दो हज़ार साल कबल मसीह जो है बाबुल जो इराक़ का शहर था वहाँ पे बैंकारी का रवाज जो है वो आम हुआ। तो बाबल का एक शहनशाह था जिसका नाम हमरबी था और ये सोलह सौ छियासी कबल मसीह से सत्रह सौ अट्ठाईस कबल मसीह के दौरान जो है इसने तहरीरी तौर पर रकम कर्ज देने और लेने के कवानीन को वज़ा किया था। इस दौरान जो है वहाँ पर कर्ज़ों पर तीन तैंतीस अशारिया तीन फीसद जो है वो सालाना के हिसाब से सूद वसूल किया जाता था। पाँचवीं सदी कबल मसीह के दौरान इराक़ से जो है वो बैंक का कारोबार ख़त्म हो गया था क्योंकि यहूदियों को इराक़ से जला वतन कर दिया गया था और यहूदी जो है वो उनमें से बेशतर यूनान चले गए थे। तो आगाज़ जो हमें बैंक का मिलता है वो हमें इराक़ से मिलता है और इराक़ जो है वो रुए ज़मीन पर जो कदीम तरीन कह लें कि आबादियाँ हैं उनमें से इराक़ की एक जो है वो आप उसमें शामिल कर सकते हैं। इसी तरह से अगर हम इसकी सेकंड History देखें तो फिर जब इराक़ से यहूदियों को निकाला गया तो यहूदी जो हैं वो चले गए यूनान के अंदर। तो चौथी सदी कबल मसीह में इराक़ से जो जला वतन होने वाले यहूदी थे उन्होंने यूनान के अंदर जाके ज़र का जो है उसका लेन देन का कारोबार शुरू किया और वहाँ पे बहुत ज़्यादा उन्होंने तरक्की की। पाँच सौ चौरानवे कबल मसीह में मशहूर यूनानी मुअल्लम सुलारन जो है उसने सूद पर रकम देने और लेने से मुतल्लिक जो कवानीन थे उनको बेहतर किया। उसके बाद फिर यूनान से कारोबार जो है वो ज़र का वो मुंतकिल हुआ रोम के अंदर। तो यहाँ पर जो है वो चौदह कबल मसीह के अंदर जो है वो अगस्टन नामी जो बादशाह था अगस्टन दोम, तो उसके दौर के अंदर एक ऐसा इदारा कायम किया गया था जो कि लोगों की अमानतें वसूल करता था और फिर उसकी अदायगी करता था। इसी तरह से फिर वहाँ से रोम से ये कारोबार इटली में मुंतकिल हुआ। इटली में जो पहला बाकायदा बैंक था वीनस में, वो बैंक ऑफ वीनस के नाम से ग्यारह सौ सत्तावन में कायम हुआ और इसके बाद पंद्रह सौ सतासी में जिनेवा में एक और बैंक बैंको डी रियाल्टो के नाम से जो है उसको कायम किया गया था। उसके बाद फिर ये आहिस्ता आहिस्ता यूरोप के दूसरे मुल्कों के अंदर जो है इसका कारोबार शुरू हुआ। यूरोप में जर्मन पब्लिक बैंक और बैंक ऑफ बार्सिलोना जो है वो चार चौदह सौ एक में, बैंक ऑफ जिनेवा चौदह सौ सात में, बैंक ऑफ एम्स्टरडैम जो है वो हॉलैंड के अंदर सोलह सौ नौ में और सोलह सौ नब्बे के अंदर बैंक ऑफ हैमबर्ग जनवरी जर्मनी जर्मनी के अंदर जो है वो कायम हुआ।
इसी तरह से अगर हम लोग इसकी बर्रे सगीर के अंदर History देखें तो बर्रे सगीर के अंदर जो है वो पाको हिंद के अंदर 2000 साल कबल मसीह के दौरान कर्ज के जो है वो लेन देन के सबूत मिलते हैं। मोहम्मद तुगलक जो था इसने हिंदुस्तान के अंदर टोकन करेंसी को मुतारफ़ करवाया था और हिंदुस्तान के अंदर जो जदीद बैंकारी है इसका आगाज़ 1806 में बैंक ऑफ कलकत्ता के क़याम से हुआ, जो 1809 में बैंक ऑफ बंगाल में तब्दील कर दिया गया। इसी तरह से इंपीरियल बैंक 1921 के अंदर बना और 1946 में हिंदुस्तान के अंदर जो है वो तिरानवे फहरिस्ती बैंक काम कर रहे थे, जिनकी कुल शाखें 3160 थीं। उसके बाद फिर 1947 पाकिस्तान जब बनता है तो आज़ादी के वक्त पाकिस्तान के अंदर जो फहरिस्ती बैंक थे उनकी जो टोटल शाखें थी वो 631 थीं और कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने यकम जुलाई 1948 को स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान को जो है वो इफ्तिताह किया और नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान का क़याम जो है वो 8 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को जो है वो कायद आज़म की वफ़ात के बाद जो है वो एक साल के बाद जो है इसका वहाँ पे इफ्तिताह किया गया। तो डियर स्टूडेंट्स, ये इसका एक History का ओवरव्यू था। अब हम लोग जो है वो थोड़ी सी बात करेंगे बैंक का जो इर्तका है कि बैंक जो है वो आ, किन मराहिल से गुजरते हुए आज मौजूदा जो है वो शक्ल के अंदर हमारे सामने मौजूद है। तो बैंकारी का जो जदीद निज़ाम है ये फ़ौरन या हादसाती तौर पर वजूद में नहीं आया, बल्कि आहिस्ता आहिस्ता और कुदरती तौर पर जो है वो इंसान की बढ़ती हुई ज़रूरियात के पेश नज़र इसका इर्तका होता रहा। और जो बैंकारी की मौजूदा शक्ल व सूरत है वो ये आपके सामने अगर आप स्लाइड पर देख रहे होंगे तो यहाँ पे दर्ज ज़ैल लोगों की वजह से जो है ये मौजूदा शक्ल जो है वो बनी है और इसीलिए इन्हें जो है वो बैंकारी के जो है वो आबाओ अजदाद जो है वो तसव्वुर किया जाता है। तो इस स्केजुअल के अंदर अगर आप देखें, टेबल के अंदर देखें तो सबसे पहला जो किरदार था वो बादशाहों का था, किंग्स का था। दूसरा किरदार जो था वो सौदागरों का था, जो लोग ताजर होते थे। तीसरा किरदार जो है वो मनी लेंडर्स का था, ठीक है, जो महाजन, साहूकार या सेठ होते थे। और चौथा जो है वो सुनार का था। तो अब हम लोग थोड़ा सा इनका एक ओवरव्यू लेते हैं कि किस तरह से जो है वो बादशाह, सौदागर या जो बाकी महाजन, साहूकार और सुनार हैं, इन्होंने किस तरह से किरदार अदा किया बैंक को मौजूदा शक्ल में जो है वो डालने के अंदर। तो बादशाह के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर हम लोग बात करें तो निज़ाम बैंकारी को मुतारफ़ करवाने और इसकी तरक्की में मुख्तलिफ अदवार के अंदर बादशाहों का जो है वो बड़ा अहम किरदार था। इन बादशाहों ने तजारती या कारोबारी लेन देन में कर्ज़ों के इस्तेमाल और उन पर सूद से मुतल्लिक कवानीन और कवायद ज़वाबित जो है वो वज़ा किए थे और जिससे जो है वो कर्ज़ ख्वाह और मकरूज़ दोनों के लिए आसानियाँ पैदा हुई थी। तो इन बादशाहों के अंदर जैसा कि आपने ही अभी जब History की हम बात कर रहे थे तो उसमें आपने देखा था कि बाबुल के अंदर जो इराक़ का शहर था वहाँ पर एक बादशाह हमरबी था जिसने जो है वो इब्तिदा में कवानीन वज़ा किए थे कर्ज़ के बारे में। तो वहाँ पे पुराने दौर के अंदर जो है वो इराक़ का जो बादशाह हमरबी था, ठीक है जी, इसी तरह से जो है वो तुर्की का बादशाह क्रोसिस था, मिस्र का बादशाह रामिस था और इंडस वादी इंडस वादी का बादशाह अशोक जो था वो मशहूर थे, जिन्होंने बैंक के जो है वो कवानीन या कर्ज के कवानीन के हवाले से जो है वो कवानीन वज़ा किए थे।
दूसरे नंबर पर जो है वो हमारे पास जो किरदार आता है वो हमारे मर्चेंट्स का है। और मर्चेंट जो हैं वो हमारे पास हमारे सौदागर कह लेंगे, जो ताजर लोग थे, ये इनका किरदार था। तो बारहवीं से चौदहवीं सदी तक जो यहूदी सौदागर थे वो मुआशरे का एक मुअज़्ज़ज़ और दौलतमंद तबका तसव्वुर किए जाते थे। तो इनकी अपने मुल्क में और जहां वो लेन देन करते थे बहुत इज्जत थी। तो आगाज़ में इनका कारोबार ज़र के उधार देने और तब्दील करने तक जो है वो महदूद था। तो बाद में उन्होंने लोगों से अमानतें वसूल करना भी शुरू कर दी, क्योंकि वो लोगों की जो है वो एक ट्रस्ट उनका था और लोग जो है वो उन पर एतमाद करते थे और उस बुनियाद पर जो है उन्होंने आहिस्ता आहिस्ता लोगों की अमानतें लेना जो है वो शुरू कर दी। तो उसके बाद जो है वो हमारे सौदागर जो हैं वो इटली से चौदहवीं सदी के अंदर मुंतकिल हो गए बरतानिया के अंदर, और बरतानिया में जाकर उन्होंने ज़र को जो है वो बतौर कर्ज़ देने और सूद हासिल करने का जो है वो कारोबार शुरू किया। और उनकी जो मजबूत माली हैसियत की वजह से बादशाह लोग जो थे वो भी उनसे कर्जा लिया करते थे। और इन्हीं यहूदी सौदागरों को जदीद बैंकारी का जो है वो कह लेंगे बानी तसव्वुर किया जाता है। इन्हीं सौदागरों की बदौलत जो है वो बैंक ड्राफ्ट या हुंडी जो है उसकी इब्तिदा हुई थी। इसमें जो है वो सौदागर जो होते थे वो गैर ममालिक में ताजरों को अदायगी के लिए तहरीरी इजाज़त नामे जो है वो जारी किया करते थे और उन ममालिक में वो अपने जानने वालों और दोस्तों को हदायत देते थे कि जब उनके तहरीरी इजाज़त नामे जो लोग दिखाएंगे वो उनको एक मुकर्ररा रकम जो है वो अदा करते हैं। और बाद अज़ां वो जो इजाज़त नामे होते थे और उन पर्चियों ने बैंक ड्राफ्ट, हुंडी और एतबारी रुका जात की जो है वो शक्ल अख्तियार कर ली। और बुनियादी तौर पे जो हमारे मर्चेंट्स थे वो जब आ, उनके पास लोग अमानतें जमा करवाते थे तो वो उनको रुके लिख के देते थे और वो रुके लेके कहते थे कि जी फ़लाँ इलाके में चले जाएं, वहाँ हमारा जानने वाला, वहाँ से वो आप इतनी रकम लेके जो है वो अपनी ज़रूरत को पूरा कर सकते हैं। और उसके साथ जो है वो ऑलरेडी उनका अपने उस जानने वाले के साथ उनका जो है वो पहले से मामला तय होते थे। तीसरा जो किरदार था वो महाजन, साहूकार या सेठ का था। ये बुनियादी तौर पर मनी लेंडर्स होते थे, ठीक है जी। महाजन जो साहूकार से मुराद वो लोग हैं जो खुद मालदार होते थे, ठीक है जी, और ज़रूरतमंद अफराद को जो रकम है वो सूद पर कर्ज के तौर पर देते थे। तो उनके इस अमल की वजह से बैंक के तसव्वुर में जो है वो पेशरफ्त हुई और मुग़लों के दौर में भी महाजनों को हम जो है वो सेठ कहते थे। इनके कारोबार के अंदर जो है वो वुसअत हो हुई। तो कारोबार जो है किस तरह से उनकी वुसअत हुई, तो महाजन बुनियादी तौर पे शुरू में तो अपने ज़राए से जो है वो कर्ज़े देते थे, लेकिन जब बाद में उनका कारोबार वसी हुआ तो उन्होंने कर्ज़ देने के खातर लोगों से रकम जो है वो उधार लेना शुरू कर दी। और जिनसे कर्जा लिया जाता था इन्हें कम शरह सूद से वो जो है वो अदा करते थे, और जिनको आगे कर्जा दिया जाता था इनसे ज़्यादा शरह सूद से जो है वो वो वसूल करते थे। तो इस तरह से जो है वो महाजन जो है उनके कारोबार की जो तरक्की याफ्ता शक्ल है वो हमारे सामने, तो बैंक जो है वो दो बुनियादी काम कर रहे हैं आपके सामने। तो जदीद बैंकिंग के अंदर जो है वो बैंक लोगों से अमानतें वसूल करता है और लोगों को जो है वो कर्ज जो है वो इजरा करता है। तो ये बुनियादी तौर पर जो महाजन हैं उन्हीं के कारोबार की कह लें कि एक एक्सपेंडेड फॉर्म जो है वो हमारे सामने आती है। इसके बाद हमारे पास आ जाते हैं जी सुनार।
तो सुनार जो है वो पेशे के लिहाज से काबिल एतमाद और ईमानदार समझे जाते थे। ये वो लोग थे जिन्होंने ना सिर्फ बैंक के पौधे की नशोनुमा की, ठीक है, जिसे यहूदी सौदागरों ने लगाया था, बल्कि इस पौधे को एक फलदार दरख्त बनाने तक जो है उन्होंने ये कुछ मुंदरजा ज़ैल इक़दामात भी किए। सबसे पहले जो है उन्होंने तो जो सुनार थे उनके पास लोग अपनी कीमती अशिया जो है वो हिफाजत के पेश नज़र जो है वहाँ पे उनके पास जमा करवाते थे। तो इसलिए लोगों ने सोना, चांदी और नकदी वगैरह जो है वो सुनारों के पास जमा करवानी शुरू कर दी थी। और इंग्लैंड के जो सुनार थे जो रकम लोगों से हिफाजत के लिए वसूल करते थे उसकी बाकायदा रसीदें जारी करते थे। तो सत्रहवीं सदी के अवाइल में ये रसीदें बतौर ज़र इस्तेमाल होना शुरू हो गई, क्योंकि लोग इन रसीदों पर एतमाद करते थे। और वहीं से जो है वो चेक का कंसेप्ट जो है वो स्टार्ट होता है कि आहिस्ता आहिस्ता ज़ाहिर कुछ लोग अरसे के बाद लोगों ने अपनी जमा शुदा रकूम के लिए मुख्तलिफ तहरीरी इजाज़तनामे जारी करने शुरू किए, जिसके बायस जो है वो या जिसके पास वो इजाज़तनामा होता वो सुनार से अपनी रकम वसूल करता। और मौजूदा दौर के अंदर चेक जो है वो उन्हीं इजाज़तनामों की जो है वो तरक्की याफ्ता शक्ल है। इसी तरह से जो गोल्ड स्मिथ या सुनार थे उनके कारोबार के अंदर वुसअत हुई, तो वक्त गुजरने के साथ सुनारों ने ये महसूस किया कि बहुत कम अफराद एक ही वक्त में रकम निकलवाते हैं। इस तरह से सोने, चांदी और ज़र की काफ़ी मिकदार उनके पास पड़ी होती थी। तो सुनारों ने फालतू रकम ज़रूरतमंद लोगों को कर्जे के तौर पर देना शुरू कर दी और इस तरह से एक तरफ चेक और दूसरी तरफ ज़र एतबार जो है उसकी तख्लीक का काम जो है वो शुरू हुआ। तो डियर स्टूडेंट्स, ये हमारे पास जो है वो एक इसके एवोल्यूशन इर्तिका जो है उसके स्टेजेस हैं कि सबसे पहले जो कवानीन थे कर्ज़ों के हवाले से वो बादशाहों ने जो है वज़ा किए। उसके बाद जो ताजर या सौदागर लोग थे, जो ख़ास तौर पे यहूदी सौदागर थे, उनका एक किरदार है। फिर वहाँ से जो है वो महाजन या साहूकार, उनका किरदार है। और फिर उसके बाद जो है वो हमारे बैंक के एवोल्यूशन के अंदर जो है वो सुनारों का एक बड़ा अहम किरदार है। तो डियर स्टूडेंट्स, उसके बाद नेक्स्ट हमारे पास जो है वो है बैंक की डेफिनेशन। तो हमारे पास जो बैंक की डेफिनेशन है उसमें डिफरेंट एक्सपर्ट्स हैं जिनकी जो है वो डेफिनेशन को हम डिस्कस करेंगे। तो बैंक की जो डेफिनेशन है उसमें बुनियादी तौर पर यह है कि जी एक जामे जो तारीफ़ है जिसके अंदर सब तमाम चीज़ें एक ही डेफिनेशन के अंदर मौजूद हों, वो डेफिनेशन इतनी आसान नहीं है, क्योंकि हर जो माहिर है उसने अपने अल्फाज के मुताबिक अपने लिहाज से जो है वो बैंक की डेफिनेशन की है और जो कि एक मुख्तलिफ नुक्ते को बयान करती है। तो ये कुछ माहिरीन हैं जिनकी मुख्तलिफ डेफिनेशन हैं जिनको यहाँ पे जो है वो हम लोग डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हमारे पास जो है वो डॉक्टर एल एच हार्ट हैं, उनकी जो डेफिनेशन है वो कहते हैं कि बैंकार जो है वो शख्स या इदारा है जो हिसाब जारी में वसूल की गई अमानतों के ख़िलाफ़ चेक अदा करता है। मसलन इसका मतलब यह है कि जो लोग बैंकों में रकम डिपॉजिट करवाते हैं, ठीक है जी, तो वो बैंक या इदारा जो है वो लोगों से बतौर रकम जो है बतौर अमानत वो रकम लेता है और फिर उसके बाद जो है वो लोग जब चेक लेके आते हैं तो फिर उनके चेक को जो है वो ऑनर करता है और उनको चेक के ख़िलाफ़ जो है वो अदायगियाँ करता है।
नेक्स्ट हमारे पास जो डेफिनेशन है वो है सर जॉन पेजर्ड की। तो सर जॉन पेजर्ड जो है उनके मुताबिक बैंकार वो शख्स या इदारा है जो कि क्या करता है कि वो जो हिसाब जारी रखता है, ग्राहकों के चेक अदा करता है, अपने ग्राहकों के चेक की वसूली दूसरे बैंकों से करता है। मिसाल मतलब यह है कि वो लोगों की रकमों को जमा करता है अपने पास डिपॉजिट्स के तौर पे, फिर उस रकम में से आगे लोगों को कर्जे अदा करता है। जिन लोगों ने बैंक में रकम जमा करवाई होती है वो जब चेक लेके आते हैं तो उनके चेक्स को जो है वो उनके चेक्स के बदले में उनको रकम जारी करता है और उनके जो रकम है उनको एक जगह से दूसरी जगह मुंतकिल करता है और जो उसके ग्राहक हैं अगर वो किसी दूसरे बैंक का वो चेक उसके पास लेके आते हैं तो उनको वो चेक जो है वो दूसरे बैंक से लेके उनको जो है वो रकम फराहम करता है। उसके बाद जो हमारे पास तीसरी डेफिनेशन है वो है इंग्लिश फाइनेंस एक्ट 1915 के मुताबिक। उसके मुताबिक जो है वो डेफिनेशन ये है कि बैंक ऐसा मालियाती इदारा या कारपोरेशन है जो बैंकारी का बाज़ाब्ता कारोबार करता है। इसका मतलब यह है कि जी बैंक एक ऐसा कह लें इदारा है, मालियाती इदारा है, पैसे का काम करता है जो कि बुनियादी तौर पर जो है वो बैंकारी का, बैंकारी से मुतलका जो कारोबार है वो करता है। इसके बाद हमारे पास जो चौथी डेफिनेशन है वो प्रोफेसर क्राउथर की है और प्रोफेसर क्राउथर के मुताबिक वो कहते हैं कि बैंक अपने और दूसरों के कर्ज का कारोबार करता है, वो लोगों से अमानतें वसूल करता है और ज़रूरतमंदों को जो है वो कर्ज देता है। तो बुनियादी तौर पर जो बैंक है वो अपने और दूसरे के कर्ज का कारोबार करता है। मिसाल के तौर पर उसके अपने पास जो रकम होती है उसको लोगों को कर्ज देता है या लोगों से कर्ज लेके उसको आगे बतौर कर्ज देता है। इस पर्पज़ के लिए वो क्या करता है, लोगों से अमानतें वसूल करता है और जो लोग ज़रूरतमंद होते हैं उनको जो है वो कर्जे फराहम करता है। उसके बाद पांचवी जो हमारे पास डेफिनेशन है वो है बैंकिंग कंपनीज ऑर्डिनेंस 1962 के मुताबिक। इसके मुताबिक बैंक हर वो इदारा, शख्स या कंपनी है जो सरमायाकारी करने या कर्ज देने की गर्ज से लोगों से इनकी रकूम जो है वो वसूल करता है, जो चेक, ड्राफ्ट या किसी और तरीके से वाजिबुल अदा होती हैं। तो बैंक एक इदारा, शख्स या कंपनी है जो सरमायाकारी के नीयत से या कर्ज देने की गर्ज से लोगों से उनकी रकमें वसूल करता है। मतलब जिन लोगों के पास इजाफी रकमें होती हैं वो बैंक में रकम जमा करवाते हैं तो वो रकम बतौर कर्ज या बैंक उस रकम को जो है वो सरमायाकारी की नीयत से जो है वसूल करता है और फिर उस रकम को जो है चेक, ड्राफ्ट या किसी और तरीके से जो है वो रकमें वापस उन लोगों को वाजिबुल अदा होती हैं, वो आपने उनको अदा करनी होती हैं। उसके बाद एक हमारे पास कंप्रीहेंसिव डेफिनेशन है डियर स्टूडेंट्स। तो कंप्रीहेंसिव डेफिनेशन के अंदर जो है वो ये है कि बैंक एक ऐसा इदारा है जो ज़र एतबार का कारोबार करता है। यह इदारा अवाम की बचत की गई रकम को अपने पास बतौर अमानत जमा रखता है और फिर इस जमा शुदा रकम से ज़रूरतमंद लोगों को पैदावारी और गैर पैदावारी कामों के लिए कर्जे देता है। ये कम शरह सूद पर अमानतें वसूल करता है और ज़्यादा शरह सूद पर कर्जे देकर मुनाफा कमाता है। तो यहाँ से जो हमें बात समझ आ रही वो ये है कि बैंक जो है वो बुनियादी तौर पर पैसे का कारोबार करता है, वो लोगों से जो है उनकी ज़ायद रकमों को जो है वो एज अ डिपॉजिट लेता है और फिर उस रकम को जो है ज़रूरतमंदों को पैदावारी और गैर पैदावारी मकासद के लिए वो रकम बतौर कर्ज देता है।
बैंक जो है वो लोगों से कम शरह सूद पर अमानतें लेता है और ज़्यादा शरह सूद पर जो है वो लोगों को कर्ज देता है और जो फ़र्क होता है उससे बैंक जो है वो अपना मुनाफा कमाता है। तो डियर स्टूडेंट्स, ये हमारा जो है वो टॉपिक था पहला, जिसके अंदर हम लोगों ने बैंक जो है उसके तारीखी पस मंज़र को डिस्कस किया, History of bank को। उसके बाद हमने जो है वो लफ्ज़ बैंक के बारे में डिस्कस किया और उसके बाद जो है वो हम लोगों ने नेक्स्ट जो है वो बैंक के एवोल्यूशन, बैंक के इर्तिका को डिस्कस किया और उसके बाद जो है वो हमने बैंक की मुख्तलिफ डेफिनेशंस को डिस्कस किया। तो डियर स्टूडेंट्स, आप लोग जो है वो अपने रिकमेंडेड बुक से इस क्वेश्चन को जो है वो कंसल्ट कर सकते हैं। अल्लाह पाक से दुआ करते हैं कि अल्लाह पाक आप तमाम लोगों की ज़िंदगी में आसानियाँ पैदा फरमाए। अल्लाह पाक आपको आसानियाँ तकसीम करने की तौफीक अता फरमाए। अस्सलाम वालेकुम।